Welcome back dear student, आप सभी का अपने चैनल पर स्वागत है। आज हम लोग फिर से पुनः अपनी आठ बजे वाली क्लास पर आए हैं। तो जल्दी से जल्दी आपसे रिक्वेस्ट है कि सभी बच्चों को शेयर कर दीजिए, जिससे कि जितने भी बच्चे हैं जल्दी से सेशन को ज्वाइन कर लें और आज की पढ़ाई स्टार्ट किया जा सके। ठीक है, कोरोना की वजह से आपकी पढ़ाई नहीं हो पा रही है विद्यालय जा कर के, तो ये मेरे द्वारा एक मुहिम चलाई जा रही है जो कि बिल्कुल निःशुल्क है, यानी आपको कोई भी फीस नहीं देना है, एकदम फ्री कोर्सेस हैं। ठीक है, तो आप लोग वीडियो को शेयर कर दिया कर दिया करें और जो भी बच्चे ज्वाइन नहीं करते हैं, ठीक है, तो वो प्लीज़ ज्वाइन कर लिया करें। क्योंकि ये सारी चीज़ें मैं फ्री में लाता हूँ तो आपको केवल देखने में कोई हर्जा हो तो बता सकते हैं। ठीक है, अगर आपकी कोई दिक्कत है या फिर कोई जैसे आपका वीक पॉइंट है, have you any weak point, then आप लोग हमसे संपर्क कर सकते हैं। ठीक है, ग्रुप के माध्यम से या फिर सीधे डायरेक्ट व्हाट्सएप के थ्रू आप लोग कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। जो भी आपकी वीक पॉइंट है या भी आपको केमिस्ट्री या फिर जो भी मैं साइंस पढ़ाता हूँ, ठीक है, साइंस का जो भी टॉपिक आपको नहीं समझ में आता है, ठीक है, तो उस टॉपिक को आप लोग हमसे बताएँ, मैं अगले दिन उस टॉपिक को रिवाइज़ करा दूँ। ठीक है, रिवाइज़ करा दूँ, कोई दिक्कत नहीं है, आप लोग डरिए मत, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, मैं उसको रिवाइज़ करा दूँगा, बस आप लोग बताते रहें। ठीक है, आप लोग बताते रहे, आपकी बोर्ड परीक्षा में ज़्यादा समय नहीं बचा हुआ है। ठीक है, हमारे पास समय अब बचा हुआ है अगस्त से केवल फेब तक, यानी फरवरी तक। इसके बाद में मार्च में मान के चलिए पेपर आपके होने हैं, निश्चित है ये मान के चलिए। कोरोना की वजह से शायद भले थोड़ा बहुत लेट लपेट हो जाए, लेकिन आपके बाद में पढ़ने का समय समय ज़्यादा नहीं है, अगस्त से फेब तक समय है। ठीक है, और मैं चाहता हूँ कि मान के चलिए आपके जितने भी ये कोर्सेस, ये साइंस का कोर्स है, वो जल्दी से जल्दी समाप्त हो जाए और रिवीजन कराया जाए। ठीक है, तो आप सभी लोग वीडियो को शेयर कर दिया करें और जो बच्चे हैं जो वीडियो को नहीं देख पाते उनसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को देखा करें, पूरा देखा करें। और मैं पीडीएफ तो सेंड कर देता हूँ, ठीक है, मैं पीडीएफ तो आपको सेंड कर देता हूँ, तो आपको बुक की भी कोई दिक्कत नहीं है। जो भी आप सोचते हैं कि सर मेरे पास बुक नहीं, तो बुक की कोई दिक्कत नहीं, मैं आपको पीडीएफ सेंड कर देता हूँ और आप लोग आसानी से यहाँ से समझ लीजिए और पीडीएफ से याद कर लीजिए कोई भी चीज़ अगर नहीं समझ में आती है तब। ठीक है, तो आई होप सभी ने वीडियो को शेयर कर दिया होगा। तो चलिए अपने आज के लेसन को स्टार्ट करते हैं। कल जहाँ तक आप लोग ने पढ़ा था उसके आगे वाला आज टॉपिक पढ़ेंगे। आज हमारा टॉपिक रहेगा आयनिक अथवा वैद्युत संयोजक संयोजक यौगिकों के निर्माण, यानी formation of ionic and electrovalent compound. ठीक है, इसके बारे में बात करते हैं। तो पहले तो थ्योरी, जब तक भाई थ्योरी हम लोग नहीं सीखेंगे तब तक हम लोग कुछ भी नहीं कर सकते, तो थ्योरी मस्ट होती है। ठीक है, थ्योरी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। चूँकि जैसे सेवन नंबर का क्वेश्चन आ गया, आपको थ्योरी नहीं मालूम तो आप क्या लिख देंगे, तो थ्योरी ज़्यादा मस्ट इंपॉर्टेंट होता है। ठीक है, तो यहाँ पर चलिए बात कर लेते हैं। लिखा हुआ है कि तत्वों के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास में बाह्यतम कोश को संयोजक कोश कहा जाता है, यानी कि जो सबसे आउटर मोस्ट लेयर होती है, आउटर मोस्ट क्लास होती है, ठीक है, उसको क्या बोला जाता है, संयोजकता कोश बोला जाता है। ठीक है, संयोजकता कोश, संयोजकता का मतलब है, ठीक है, कि नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन, यानी कितने नम, कितने इलेक्ट्रॉनों से वो संयोग कर रहा है।
अब देखिए होता क्या है, जो भी अपने परमाणु होते हैं, ठीक है, वो क्या काम करते करते हैं, वो अपना अष्टक बनाने के लिए यानी अंत में आठ इलेक्ट्रॉन बनाने के लिए वो अपने आप को मतलब एक दूसरे से संपर्क में रखते हैं जब तक उनका आठ ना अंतिम में पूरा हो जाए, ठीक है। और जैसे बस यही आठ में कम होता है ज़्यादा होता है, इन्हीं को संयोजक कोश कहते हैं। जैसे मान के चलिए अंतिम में सात है, अब ज़रूरत एक है, तो संयोजकता क्या हो जाएगी, इसको एक हो जाएगी, ठीक है। यानी एक इलेक्ट्रॉन को वो संयोग करके अपने को आठ बना लेगा, ठीक है। इसी को हम लोग कहते हैं संयोजकता कोश, ठीक है। अंतिम वाला कोश, लास्ट वाला, ठीक है, जो लास्ट में सबसे कोश होता है, ठीक है, उसे हम लोग आ, क्या कह देते हैं, संयोजकता कोश बोल दिया था। जैसे ऑक्सीजन की अगर बात करें, ठीक है, ऑक्सीजन में दो कक्षक होते हैं, ठीक है, दो और छः होता है। इसका परमाणु क्रमांक होता है आठ, इसमें दो कक्षक, पहले कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन और अंत में छः इलेक्ट्रॉन होते हैं, ठीक है। तो इसको हम लोग कहेंगे संयोजी कोश, संयोजकता कोश बोलेंगे। इसको आठ बनाने के लिए इसको दो की जरूरत होती है, ठीक है। ऑक्सीजन है, इसको अंत में आठ बनाने के लिए दो इलेक्ट्रॉन की जरूरत होती है, ठीक है। तो ये एक्सेप्ट करेगा, तो मैंने आप सभी को कई बार पढ़ाया है आयन, ठीक है। देखो एक्सेप्ट करेगा दो इलेक्ट्रॉन तो इसके ऊपर ऑक्सीजन के ऊपर डबल माइनस इसीलिए लगता है, ठीक है, डबल माइनस इसीलिए लगता है। अगर चार से कम है, ठीक है, किसी में अंतिम कोश में चार इलेक्ट्रॉन से कम है, ठीक है। अब बात समझ लेंगे, अब यहाँ पर बात आ ही गई है, ठीक है। तो लिथियम बात समझेंगे। लिथियम, लिथियम का परमाणु क्रमांक तीन, दो कक्षक होते हैं, पहले में दो फिर एक होता है। यहाँ पर समझिए, देखिए ये एस ब्लॉक एलिमेंट होता है, ठीक है। एस ब्लॉक एलिमेंट में होता क्या है, उसमें अधिकतम दो इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो आधा अगर कोष भरा होता है तो ये क्या काम करेगा, इलेक्ट्रॉन को निकालने का काम करेगा, ठीक है, इलेक्ट्रॉन को निकालने का काम करेगा। तो अब यहाँ पर एक चीज़ बात समझिए, देखिए अब ये सेकंड कोष है तो इसमें अधिकतम आठ इलेक्ट्रॉन भरने की ये कोशिश करेगा, इसके पास सात कम है, सात इलेक्ट्रॉन कम है। तो देखिए इतना ज़्यादा कोई बेवकूफ़ नहीं है कि किसी को सात रुपये दे देगा, वो क्या काम करेगा, उसको एक रुपये की ज़रूरत है तो उससे एक रुपये उधार ले लेगा। तो ये एक इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर देता है, जो लिथियम होता है वो एक इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर लेता है, इसीलिए ये क्या बना लेता है, एल आई प्लस। लिथियम क्या बना लेता है, एल आई प्लस के रूप में होता है, लिथियम प्लस के रूप में होता है। प्लस का मतलब है एक इलेक्ट्रॉन इसने डोनेट कर दिया है, ठीक है। तो इतना चीज़ आपके लिए काफ़ी है, अगर आपको कोई दिक्कत आई हो तो हमसे बताना, ठीक है। चलिए आगे लिखा हो कि हम तत्वों की अभिक्रियाशीलता को संयुक्तता कोश को पूर्ण करने की प्रवृत्ति के रूप में समझ सकते हैं। उत्कृष्ट गैसों एवं कुछ यौगिक, कुछ धातुओं तथा अधातुओं के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास पर ध्यान दीजिए। संयोजकता कोण कोश पूर्ण होने के कारण उत्कृष्ट गैसें की, की जो रासायनिक अभिक्रियाएं होती है बहुत कम होती हैं। उत्कृष्ट गैसें, उत्कृष्ट गैसें यानी नोबेल गैसेस इनको बोला जाता है, ठीक है। अब नोबेल गैसेस होती कहाँ पर है, आप लोगों ने देखा होगा पीरियोडिक टेबल में, मेरे पास तो पीरियोडिक टेबल है नहीं, सॉरी आपसे माफ़ी चाहता हूँ, मैं आज पीरियोडिक टेबल नहीं ला सका, ठीक है। लेकिन आप लोग समझिए, जो लास्ट कोष होता है इसको शून्य कोष बोला जाता है, शून्य, ठीक है, शून्य डिग्री बोला जाता है, शून्य कोष बोल दिया जाता है। देखिए इसमें जो भी हमारे गैसेस होती है वो सभी नोबल गैसेस होती हैं, यानी उत्कृष्ट गैसेस होती हैं, यानी वो जल्दी से संयोग नहीं करती हैं। क्यों नहीं करती? क्योंकि उनका जो जो लास्ट कक्षक होता है, यानी संयोजी कक्षक होता है, वो पूरी तरीके से फिल होता है, फुल फिल होता है, ठीक है, इसीलिए वो संयोग नहीं करती हैं। यहाँ पर आप लोग देखते हैं ऊपर सबसे अगर हम लोग बात करें तो लिथियम होता है, ठीक है, सबसे ऊपर फिर हीलियम होता है, फिर नियान, आर्गन, जेनान, क्रिप्टॉन, रेडॉन, इस तरीके से कई सारे लगभग सेवन एलिमेंट्स होते हैं जो क्या होते हैं, अक्रिय गैस तत्व होते हैं, यानी कि उनको बोला था नोबल, ठीक है, नोबल गैसेस या फिर, ठीक है, इनर्ट गैसेस के नाम से उनको जानते हैं, यानी कि वो निष्क्रिय होती है, यानी उनका, क्योंकि उनके पूर्ण अंतिम कोष पूर्ण भरे होते हैं। देखिए यहाँ पर आठ भरा हुआ, यहाँ पर आठ भरा हुआ, तो पूरी तरीके से इनके कोष जो है वो भरे हुए होते हैं, ठीक है, इसलिए ये इनकी जो रासायनिक अपक्रियाएँ होती हैं वो बहुत ही कम होती हैं। चलिए आगे बात कर लेते हैं, सोडियम धातु तथा क्लोरीन अधातु के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास की तुलना कर लीजिए, ठीक है, बात समझिए, सोडियम और क्लोरीन, इसके अंतिम कोष में एक इलेक्ट्रॉन, सोडियम के अंतिम कोष में एक इलेक्ट्रॉन और इसके अंतिम कोष में सेवन इलेक्ट्रॉन, ठीक है, क्या है, सेवन इलेक्ट्रॉन है। चलिए अब देखिए यहाँ पर थोड़ी सी थ्योरी समझेंगे, फिर इसको हम लोग समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है, पूरा समझ समझ में आएगा, डोंट वरी, ठीक है। लिखा हुआ है कि सोडियम परमाणु के बाह्य कोश में केवल एक इलेक्ट्रॉन है, यदि यह अपने एम कोश में एक इलेक्ट्रॉन को त्याग देगा तो एल कोश में बाह्यतम कोश, बाह्यतम कोश बन जाएगा, यानी अगर ये यहाँ से पूरा हटा देगा, एम हटा देगा तो एल एल बचेगा, एल पूरा पूरा तो भाई भरा हुआ है, एल में तो आठ इलेक्ट्रॉन है, जिसे अस्थाई या फिर अष्टक बोल दिया जाता है, क्योंकि आठ इलेक्ट्रॉन को ही अष्टक बोला जाता है, ठीक है। इस परमाणु के नाभिक में ग्यारह प्रोटॉन है, लेकिन इलेक्ट्रॉनों की संख्या दस होने के कारण इसमें धन आवेश की अधिकता होती है, ठीक है। यहाँ पर बात क्या कर रहा है, नाभिक में प्रोटॉनों की संख्या है कितनी, ग्यारह, लेकिन इलेक्ट्रॉनों की संख्या दस होने के कारण इसमें धन आवेश की अधिकता हो जाती है, ठीक है। इस प्रकार सोडियम धनायन एन ए प्लस प्राप्त होता है, ठीक है। अब देखिए एक चीज़ आप सभी को मालूम होगा, ये एक इलेक्ट्रॉन त्याग देगा, ठीक है, इलेक्ट्रॉन को निकालेगा, लेकिन इसमें प्रोटॉन ग्यारह है, ठीक है, इलेक्ट्रॉन बचेंगे दस। अब इलेक्ट्रॉन कितने बचेंगे, दस बचेंगे, तो प्रोटॉन में प्लस भी होते हैं, प्रोटॉन क्या होते हैं, प्लस होते हैं, इलेक्ट्रॉन माइनस होते हैं, तो ये प्लस वाला गुण प्रभावी हो जाएगा। अब ये कितना प्रभावी होगा, एक प्रभावी होगा, इसलिए एन ए क्या बना लेता है, एन ए प्लस के रूप में होता है, ठीक है।
Na किसके रूप में होता है? प्लस के रूप में होता है। सेम कॉन्सेप्ट इसी के ऊपर, क्लोरीन के ऊपर होता है। ये क्या काम करेगा? आधे से ज़्यादा है, यानी चार से ज़्यादा है, तो ये क्या काम करेगा? अष्टक पूरा करने के लिए एक इलेक्ट्रॉन को ले लेगा। एक्चुअल में प्रोटॉन यहाँ पर कितने होते हैं? सत्रह प्रोटॉन होते हैं। अब इलेक्ट्रॉन कितने हो गए? अट्ठारह हो गए। ये प्लस कम है और माइनस ज़्यादा है, तो माइनस कितना ज़्यादा है? एक ज़्यादा, इसलिए Cl क्या हो जाता है? Cl माइनस एक हो जाता है। एक का मतलब है इसने एक इलेक्ट्रॉन को ग्रहण कर लिया है। एक इलेक्ट्रॉन को ग्रहण कर लेगा तो माइनस की संख्या ज़्यादा हो जाएगी प्रोटॉन की संख्या से, ठीक है। इसलिए यहाँ पर क्लोरीन के ऊपर क्या हो जाएगा? माइनस का वन चार्ज आ जाएगा, ठीक है। ये चीज़ें सभी को क्लियर अप हो गई हैं, है किसी को कोई भी प्रॉब्लम तो नहीं है, है ना? दोनों चीज़ें जो आपको समझाया गया है, किसी को दिक्कत नहीं आई है। चलिए अब, अब यहाँ पर आगे थोड़ा सा देख लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर बात समझते हैं, लिखा हुआ मैंने ऊपर वाला सभी को समझा दिया है, ठीक है। लिखा हुआ है कि विपरीत आवेश होने से सोडियम धन आयन क्लोराइड ऋण आयन परस्पर आकर्षित होते हैं। मजबूत, ठीक है, मजबूत स्थिर विद्युत आकर्षण बल द्वारा बनकर, ठीक है, सोडियम क्लोराइड नामक आयनिक यौगिक का निर्माण कर देते हैं। देखिए इसके पास भी प्लस वन चार्ज, इसके पास भी माइनस वन चार्ज है। ये दोनों एक काम करेंगे, बात को समझने की कोशिश करें एक्चुअल में हुआ क्या है। देखिए Na के पास में एक इलेक्ट्रॉन ज़्यादा है, मतलब एक इलेक्ट्रॉन निकाल दिया नहीं एक इलेक्ट्रॉन ले लेगा, और Cl के पास में माइनस वन है, ठीक है, यानी एक इलेक्ट्रॉन लिया है, तो ये क्या काम करेगा, ये इस समय अस्थिर होते हैं। ये अस्थिर का मतलब अब ये दोनों आपस में मिलकर के एक यौगिक बना लेंगे, फिर स्थिर हो जाएंगे, ठीक है। तो क्या करेंगे भाई, इनके ऊपर अपोजिट पोल हैं, और आप सभी को मालूम है जो अपोजिट पोल होता है उस वो आपस में जल्दी से आकर्षित हो जाते हैं, ठीक है। अब ये दोनों आकर्षित होकर के क्या बना लेंगे, NaCl का निर्माण कर लेंगे। किसका निर्माण कर लेंगे, NaCl का निर्माण कर लेंगे, ठीक है। ये चीज़ सभी को क्लियर हो गया है NaCl का कैसे निर्माण हुआ, क्योंकि इसके ऊपर प्लस वन है, इसके ऊपर माइनस वन है, अपोजिट पोल है, ठीक है, अपोजिट यहाँ पर साइन है, तो आपस में आकर्षित हो जाएंगे, ठीक है, और क्या बना लेंगे, NaCl नामक यौगिक का निर्माण कर लेंगे, ठीक है। ये आयनिक यौगिक का निर्माण हो गया, ठीक है, ये सभी को क्लियर हो गया है, ठीक है। अब चलिए आगे बात करते हैं। आगे लिखा हुआ है आयनिक यौगिक मैग्नीशियम क्लोराइड का किस तरीके से निर्माण होता है, इसके बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं मैग्नीशियम का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होता है, आठ दो दस दो बारह। मैग्नीशियम के जो इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं, बारह इलेक्ट्रॉन होते हैं, यानी इसकी अगर बात करें तो ये दो इलेक्ट्रॉन को आप निकाल देगा, बड़े आराम से निकाल देगा, यानी टू प्लस बना लेगा, ठीक है। अगर और क्लोरीन का माइनस वन होता है, ठीक है, क्लोरीन का क्या होता है, माइनस वन होता है। अब बात को समझेंगे, मैंने कई बार आप सभी को समझाया है कि जैसे यहाँ पर एम जी है, एम जी टू प्लस है, यानी ये क्या काम करेगा, दो इलेक्ट्रॉन को निकालेगा। अब यहाँ पर इसके बगल वाला जो परमाणु है वो एक इलेक्ट्रॉन को लेता है, तब इसी के जैसा एक और आना चाहिए ना, इसी के जैसा अगर एक और आएगा तभी तो ये दो प्लस दो माइनस हो पाएगा। इसीलिए यहाँ पर क्या हो गया, C L minus M G double plus और सी एल माइनस, ये क्या हो गया, आयनिक यौगिक का निर्माण हो गया। पेपर में आएगा तो आप सभी को इसी तरीके से करना है, ठीक है। ये मैग्नीशियम क्लोराइड का निर्माण हो गया। अगर आगे बात कर लेते हैं, आगे लिखा हुआ है कि कैल्शियम, अ, में दो इलेक्ट्रॉन कम करने की प्रवृत्ति होती है, ठीक है, यानी कि, अ, क्या काम करता है, जो कैल्शियम होता है, ठीक है, सी ए होता है, वो अंतिम में इसके दो इलेक्ट्रॉन होते हैं तो दो इलेक्ट्रॉन आराम से निकाल देता है, यानी सी ए टू प्लस बना लेता है। और ऑक्सीजन आप लोग को मारे में अंतिम में छः इलेक्ट्रॉन होते हैं तो दो लेने का काम करेगा तो डबल माइनस हो जाता है। अब आपस में तो भाई दोनों मिलेंगे, इसके ऊपर भी क्या है, प्लस टू है और इसके ऊपर भाई माइनस टू है। अब दोनों के ऊपर जो हमारे, अ, प्लस और माइनस चार्ज इक्वल है, दोनों के ऊपर बराबर चार्ज आ रहा है, तो ना तो ऑक्सीजन को ज़्यादा करना पड़ेगा ना तो कैल्शियम को ज़्यादा प-, करना पड़ेगा। तो सीधे लिख सकते हैं सी ए ओ कैल्शियम ऑक्साइड, ठीक है, सी ए ओ यानी कैल्शियम ऑक्साइड, ठीक है। ये चीज़ सभी को क्लियर हो गया है। आगे पढ़ेंगे आयनिक यौगिकों के गुणधर्म, यानी जो आयनिक कंपाउंड होते हैं उनकी प्रॉपर्टीज़ क्या-क्या होती हैं, ठीक है, उनके गुण क्या होते हैं, उनकी क्वालिटीज़ क्या-क्या होती हैं, इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहला पॉइंट लिखा हुआ है कि भौतिक प्रकृति, फिजिकल स्टेट क्या होती है, ठीक है। तो धन और ऋण आयनों के बीच परस्पर मजबूत स्थिर आकर्षण बल होने से आयनिक यौगिक ठोस एवं, अ, थोड़े कठोर होते हैं, ठीक है। आयनिक यौगिक क्या हो जाते हैं, ठोस और कठोर होते हैं। ये यौगिक सामान्यतया भंगुर नहीं होते हैं, दाब डालने पर टुकड़े में टूट जाते हैं। जैसे अगर आप लोग बात समझेंगे कोशिश करें, एन ए सी एल बना है, एन ए सी एल कैसे बना, एन ए प्लस और सी एल माइनस से बना। यहाँ पर क्या है, बहुत ही मजबूत आकर्षण बल होता है और ये साल्ट सभी लोग जानते हैं, ये बहुत ही ज़्यादा ठोस होते हैं। इस प्रकार के जो यौगिक होते हैं बहुत ही ठोस होते हैं, आसानी से टूटते नहीं हैं। जब ज़्यादा इनके ऊपर दबाव डाला जाएगा तभी तो नमक के गोट्टे जो होते हैं टूटते हैं, ठीक है। तो इससे हमको क्या पता चल रहा है, जो आयनिक, अ, कंपाउंड होते हैं यानी कि आयनिक यौगिक जो होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा मजबूत होते हैं, आराम से टूटते नहीं हैं और जब ज़्यादा दबाव डाला जाएगा तब उनके छोटे-छोटे टुकड़े हो जाएंगे, ठीक। चलिए आगे बात कर लेते हैं उच्च गलनांक व क्वथनांक, ठीक है, high melting and boiling points.
आयनिक यौगिकों में विपरीत प्रकृति के विद्युत आयन मजबूत अंतर आयनिक आकर्षण बल के द्वारा जुड़े रहते हैं। इस आकर्षण बल को तोड़ने के लिए ऊर्जा की पर्याप्त मात्रा की आवश्यकता होती है, अर्थात यौगिकों को उच्च तापमान तक गर्म करने की आवश्यकता पड़ती है। इसलिए आयनिक बलों के गलनांक व क्वथनांक बहुत ज़्यादा अधिक होते हैं। उदाहरण के लिए NaCl की बात करेंगे। NaCl को अगर तोड़ना है Na में और Cl में अलग-अलग तोड़ना है, तो इसको कितना हमको डिग्री सेल्सियस तापमान देना पड़ेगा, एक हज़ार चौहत्तर डिग्री सेल्सियस। ये याद रख लीजिएगा। यहाँ से क्वेश्चन इस तरीके से बनता है कि सोडियम क्लोराइड का गलनांक क्या होता है, ठीक है। तो एक हज़ार चौहत्तर डिग्री सेल्सियस इसका क्या होता है, गलनांक होता है। यानी एक हज़ार चौहत्तर डिग्री सेल्सियस जब इनको हम लोग एनर्जी देंगे तो ये क्या काम करेंगे, टूट जाएंगे, ठीक है। और क्वथनांक, ठीक है, इन क्वथनांक क्या हो जाता है इनका, एक हज़ार छः सौ छियासी डिग्री सेल्सियस, ठीक है। अगर इनको इतना तापमान जाए, तापमान दिया जाएगा तो इनका क्वथन हो जाएगा, ठीक है। ये, ठीक है, इनका क्वथनांक कितना होता है, सोलह सौ छियासी डिग्री सेल्सियस होता है, ठीक है। चलिए आगे बात कर लेते हैं। लिखा है कि जल में घुलनशीलता, ठीक है, जल में घुलनशीलता, सोल्युबिलिटी इन वाटर, ठीक है, सोल्युबिलिटी इन वाटर। चलिए बात कर लेते हैं। जो आयनिक यौगिक सामान्यतः जल में घुलनशील होते हैं। आयनिक यौगिक क्या होते हैं बच्चे, जो मतलब सामान्यतः जल में घुलनशील होते हैं, क्योंकि जल में इनके आयनों के बीच आकर्षण बल कम हो जाता है। जैसे कोई भी यौगिक है, जैसे साल्ट ले लिया, ये भी तो एक आयोनिक यौगिक है, इसको जैसे ही पानी में डाला जाता है तो टूट जाता है। तो अब जल में जो इसकी घुलनशीलता है वो अधिक होती है, ठीक है, जल में घुलनशीलता अधिक होती है, क्योंकि जो आयनिक कंपाउंड होते हैं, जो उनके बीच में आयनों के बीच आकर्षण बल होता है वो जल में कम हो जाता है। इस प्रकार आयन अलग-अलग हो जाते हैं तथा जल के अणुओं में घिरे रहते हैं, ठीक है। और जल में ही क्या होते हैं, जल के अणुओं के माध्यम से Na और Cl क्या हो जाते हैं, आपस में घिर जाते हैं। आयनिक यौगिक जैसे केरोसिन है, पेट्रोल है आदि जैसे विलायक में अविलेय होते हैं। तो याद रखिएगा, जब नमक को पानी में न डाला जाए, किस में डाल दिया जाए, जैसे केरोसिन है, पेट्रोल है, ठीक है, आदि दूसरे विलायक में डाल दिया जाएगा तो ये अविलेय रहेंगे, यानी कि नहीं घुलेंगे, ठीक है। अब जो भी हमारे आयोनिक कंपाउंड होंगे उनको अगर आपसे कोई पूछता है कि अगर पेट्रोल में डाल दिया जाए या डीजल में डाल दिया जाए, तो मिट्टी के तेल में डाल दिया जाए, तो क्या विलेय होगा, तो नहीं विलेय होगा। और जल में ज़्यादा विलेय होगा, क्योंकि जल में क्या हो जाता है, उनके जो मध्य आकर्षण बल होता है वो कम हो जाता है, ठीक है। चलिए इलेक्ट्रो कंडक्टिव कंडक्टिविटी की बात कर लेते हैं, विद्युत चालकता की बात कर लेते हैं, ठीक है। तो आयनिक यौगिकों के जलीय विलयन में आयन उपस्थित होते हैं। जब विलयन में विद्युत धारा प्रवाहित किया जाता है तो ये आयन विपरीत इलेक्ट्रोड की ओर गमन करने लगते हैं, ठीक है। इस प्रकार आयनिक यौगिकों के जलीय विलयन में विद्युत प्रवाहित होने लगती है। जल के अभाव में ये ठोस अवस्था में आयनिक यौगिक विद्युत का चालन नहीं करते हैं। जो मतलब यहाँ से क्या कहा जा रहा है कि जो आयनिक यौगिक होते हैं अगर वो जल में घुले हैं, ठीक है, अब अगर जल में घुले होते हैं तो, तो क्या विद्युत धारा प्रवाहित होगी। अगर जल की मात्रा नहीं है तो आयनिक यौगिकों में विद्युत की विद्युत जो है विद्युत का चालन नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि जो इनकी संरचना क्या हो जाती है वो दृढ़ होती है, ठीक है, और दृढ़ संरचना में यौगिकों मतलब जो भी इलेक्ट्रिक होती है, करंट होती है, वो पास नहीं कर सकती है। आप साल्ट ले लीजिए, ठीक है, साल्ट को मतलब नमी ना हो, एकदम नमी ना हो, ठीक है, आप लोग प्रैक्टिकल करके चेक कर लीजिए एक बार। मैं आप सभी को बताता हूँ आप लोग कैसे करिए। इलेक्ट्रिक करंट से यानी बिजली से आप लोग नहीं करना, बैटरी से करना, ठीक है। एक काम करना, एक कटोरी लेना, एक दूजी कटोरी, दो कटोरी ले लेना, एक में पानी भर लेना, एक में साफ रखना, एकदम सूखी रखना, इसमें एन ए सी एल डाल देना, यानी इस नमक को डाल देना और इसमें भी नमक डाल लेना, ठीक है। यहाँ पर पानी है, यहाँ पर, यहाँ पर पानी है, यहाँ पर पानी नहीं है, याद रखिएगा आप सभी लोग। अब एक काम करिएगा, अब आप एक बल्ब लीजिएगा, ठीक है, एक बल्ब लीजिएगा, एक बैटरी है, इसे ये बल्ब है, ठीक है, एक तार को तो एक, एक तरफ जोड़ लीजिएगा और दूसरे तार को यहाँ पर बैटरी की यहाँ पर रख लीजिएगा, ठीक है, और एक तार को यहाँ पर लेकर के लगा दीजिएगा, ठीक है। अब ये जली विलयन है तो यहाँ जैसे ये तार यहाँ पर लगा हुआ है, ठीक है, और ये दूसरा, ये बल्ब का जो दूसरा पॉइंट है यहाँ पर जैसे डालेंगे तुरंत ही ये बल्ब क्या हो जाएगा, जलने लगेगा। यहाँ काम भी वही करेंगे, यहाँ पर भी एक बैटरी ले लेंगे, एक बल्ब ले लेंगे, एक छोर यहाँ पर लगा लेंगे, एक छोर नमक के अंदर से लगा लेंगे, यहाँ पर साल्ट भरा हुआ है, ठीक है, और यहाँ पर एक छोर को लगाएंगे, तब बिजली नहीं प्रवाहित होगी। तो देखिए इससे सिद्ध क्या हो जाता है, अगर क्या जल के अभाव है, अगर जल नहीं है तो आयनिक यौगिक में विद्युत का चालन नहीं होगा, अगर जल है तो आयनिक यौगिक में विद्युत का चालन होगा। यानी जो आयनिक यौगिक होते हैं वो जलीय माध्यम में विद्युत का चालन करते हैं और जो जल नहीं होता तो वहाँ पर विद्युत का चालन नहीं करते हैं, ठीक है। चलिए सभी को समझ में आ रहा है बच्चे, जितने बच्चे हैं वीडियो को एक बार लाइक कर दिया करें, वीडियो को शेयर कर दिया करें, और जो दूसरे फ्रेंड हैं आपके रह जाते हैं, देखने नहीं पाते हैं, तो उनसे बता दीजिएगा कि भाई अगले दिन वीडियो को आप लोग ज़रूर से ज़रूर देखें, और इस माध्यम से अगर आप लोग को दिक्कत है तो बता दीजिएगा, ठीक है। वैसे तो मैं सारी चीज़ की पीडीएफ भी सेंड कर देता हूँ आपको, ठीक है, तो बुक की कोई आवश्यकता नहीं है, डोंट वरी, ठीक है, बुक की कोई ज़रूरत नहीं है आप सभी को, बस पढ़ते रहिए। आपको कोई दिक्कत आती है तो भाई बताइएगा, ठीक है।
मेरे तरफ से ये फ्री कोर्सेज हैं और पैसा इसका कोई नहीं पड़ता है आप सभी को, ये एकदम से फ्री है, ठीक है, नो ऑफ कॉस्ट, मैं कभी पैसा नहीं लूँगा इसका, ठीक है, फ्री में हमेशा पढ़ाऊँगा। तो आप लोग पढ़ते रहिए, आपकी कोई दिक्कत तो नहीं है भाई, मोबाइल वगैरह तो आपके पास रहता ही है, है ना, और मोबाइल रहता है तो आप लोग अच्छे से पढ़ भी सकते हैं, ठीक। चलिए यहाँ पर बात कर लेते हैं कि, कि प्रकृति में तत्वों की उपस्थिति यानी occurrence of element in nature, यानी कि इस वातावरण में तत्व कैसे कैसे पाए जाते हैं। तो जो तत्व होते हैं मुख्यतः दो रूपों में पाए जाते हैं, एक तो स्वतंत्र अवस्था में पाए जाएँगे, एक संयुक्त रूप में, यानी किसी से कंबाइन होंगे, जुड़े हुए अवस्था में पाए जाएँगे, ठीक है। तो कुछ तत्व होते हैं जो स्वतंत्र अवस्था में पाए जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर बात कर लेते हैं सबसे पहले पॉइंट की, जो स्वतंत्र अवस्था में यानी मुक्त अवस्था में पाए जाने वाले, मुक्त रूप में पाए जाने वाले कुछ कौन-कौन से एलिमेंट्स होते हैं उनकी बात कर लेते हैं। तो जो तत्व प्रकृति में स्वतंत्र या फिर मुक्त रूप में या फ्री, फ्री हो, ठीक है, जैसे क्लास मेरी फ्री है, ठीक है, इस तरीके से अगर फ्री पाया जाए तो उसे कहेंगे हम लोग स्वतंत्र, ठीक है, स्वतंत्र होता है। उसकी अन्य तत्वों से क्रिया करने की शक्ति बहुत कम होती है। तो कुछ तत्व हैं जैसे सोना हो गया, प्लेटिनम हो गया, सिल्वर यानी चांदी हो गई, और क्या हो गया हमारा कॉपर हो गया। ये कुछ ऐसे तत्व होते हैं जो स्वतंत्र अवस्था में पाए जाते हैं, यानी ये रिएक्टिव बहुत ही कम होते हैं, लीस्ट रिएक्टिव होते हैं, कम रिएक्टिव होते हैं। तो स्वतंत्र अवस्था में पाया जाता है सोना शुद्ध रूप में, प्लेटिनम शुद्ध रूप में पाया जाता है, सिल्वर शुद्ध रूप में पाया जाता है, कॉपर शुद्ध रूप में पाया जाता है, है ना। ये सब क्या हो गया हमारे मुक्त हो गए, एकदम फ्री हमको मिलता है, फ्री ऑफ कॉस्ट, मतलब पैसा तो इसके लिए देना पड़ेगा, लेकिन ये किसी अयस्क के रूप में नहीं प्राप्त होंगे कि मतलब गंदे गंदे संदे हो जाएं या कुछ और इसमें मिला हो, तो ऐसा नहीं होता है, प्योर होता है, ठीक है, फ्री होता है, ठीक है, वो फ्री नहीं कि पैसा ना देना पड़े, ठीक है, फ्री होता है, यानी स्वतंत्र अवस्था में पाया जाता है। अगला पॉइंट है यहाँ पर संयुक्त, यानी कि इन कंबाइंड रूप। कंबाइन का मतलब है जैसे एक किसी कक्षा में आठ के बच्चे बैठा दिए जाएं, नौ के बच्चे बैठा दिए जाएं और दस के बच्चे बैठा दिए, इनको बोलते हैं कंबाइन। और फ्री मतलब आठ अलग, नौ अलग और दस अलग, तो ये फ्री हो गई, ये सब फ्री कक्षाएं हो गई, है ना। तो कंबाइन फॉर्म में बहुत सारे हमारे जो तत्व होते हैं वो पाए जाते हैं। तो कौन-कौन से होते हैं इसके बारे में बात कर लेते हैं। वे तत्व प्रकृति में संयुक्त रूप में पाए जाते हैं जिनकी अन्य तत्वों से क्रिया करने की शक्ति बहुत ज़्यादा होती है। जैसे उदाहरण की बात कर लें तो कॉपर, आयरन, एल्युमिनियम तथा सिल्वर प्रकृति में संयुक्त रूप में पाए जाने वाले कुछ तत्व होते हैं, ठीक है। तो यहाँ से काम करेंगे कॉपर को, ठीक है, ठीक है, यहाँ पर क्या होता है, ये सभी क्या हो जाते हैं हमारे बच्चे, ठीक है, ये संयुक्त रूप में भी पाए जाने वाले तत्व होते हैं।
कापर मुख्यतः कापर पायराइट के रूप में प्राप्त होती है। तो देखिए यहाँ पर एक क्वेश्चन बन गया। क्वेश्चन क्या है कि कापर पायराइट का सूत्र बताएँ, ठीक है। तो याद रखिएगा ये प्रश्न पूछा भी गया है कि कापर पायराइट का सूत्र क्या होता है। तो कापर पायराइट का सूत्र होता है C U F E S two, याद रखिएगा, ठीक है, C U F E S two, ठीक है, C U F E S two copper pyrite का सूत्र होता है, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं आयरन मुख्यतः कैसे पाया जाता है, हीमेटाइट के रूप में पाया जाता है, ठीक है। ये सभी इसके क्या होते हैं, अपर क्या कहते हैं, अयस्क होते हैं, ठीक है। आयरन हो गया F E two O three यानी हीमेटाइट का फार्मूला एफ ई ओ थ्री होता है, F E two O three होता है, ठीक है, के रूप में पाया जाता है। एल्यूमिनियम मुख्यतः L two O three dot two S two यानी बॉक्साइट के रूप में पाया जाता है, ठीक है। चांदी मुख्यतः ए जी टू एस के रूप में पाई जाती है, सिल्वर ग्लांस के रूप में पाई जाती है, ठीक है, के रूप में सभी पाए जाने वाले होते हैं, ठीक है। और कुछ तत्व स्वतंत्र होते हैं या संयुक्त दोनों अवस्था में पाए जाते हैं, यानी स्वतंत्र भी पाया जाएगा और संयुक्त दोनों भी पाया जाएगा। जैसे चांदी, कापर, लोहा तथा ये स्वतंत्र भी होते हैं और संयुक्त रूप में भी पाए जाते हैं। सोना और प्लेटिनम ये पूर्ण रूप से स्वतंत्र होते हैं, ठीक है, पूरे तरीके से स्वतंत्र अवस्था में पाया जाएगा। कापर है और सिल्वर है, यानी कॉपर है और सिल्वर है, ठीक है, आयरन है, ये सभी क्या हो जाते हैं, ये संयुक्त रूप में पाए जाते हैं, यानी स्वतंत्र भी होंगे और एक दूसरे से मिलकर भी प्राप्त होंगे। जैसे कॉपर कैसे प्राप्त होगा, कॉपर पायराइट के रूप में प्राप्त होगा, आयरन हेमेटाइट के रूप में प्राप्त होगा, एल्यूमिनियम बॉक्साइट के रूप में प्राप्त होगा, और जो सिल्वर ग्लांस है वो चांदी जो होगी वो सिल्वर ग्लांस के रूप में पाई जाएगी, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं भूपर्पटी में, ठीक है, पृथ्वी की जो ऊपरी परत होती है उसको भूपर्पटी बोलता है, ठीक है। और धातुओं का मुख्य स्रोत है, वहीं से क्या होती है हमारी धातुएं प्राप्त किया जाता है। कुछ धातुएं भूपर्पटी में स्वतंत्र अवस्था में पाई जाती हैं और कुछ धातुएं अपने यौगिकों के रूप में मिलती हैं। सक्रियता श्रेणी में नीचे आने वाली धातुएं सबसे कम अभिक्रियाशील होती हैं, अर्थात वे स्वतंत्र अवस्था में पाई जाती हैं। अगर आपने ओ, कल हमने जो आप सभी को पढ़ाया था सक्रियता श्रेणी, उसमें जो नीचे के तत्व अगर आप आप सभी ने याद कर लिए हैं, वे सभी कौन से होते हैं, वो स्वतंत्र अवस्था में पाए जाने वाले तत्व होते हैं, ठीक है। जैसे नीचे क्या था, पारा था, ठीक है, सोना था, और क्या था, सिल्वर था, और क्या था, ठीक है, इस तरीके से लेड था। ये सभी क्या हो जाते हैं, तत्व जो होते हैं ये सभी स्वतंत्र रूप में पाए जाते हैं, ठीक है। उदाहरण के लिए यहाँ पर देखिए लिखा भी है संभवतः कि गोल्ड है, ठीक है, प्लेटिनम यानी सिल्वर है, ठीक है, प्लेटिनम है, सिल्वर है, तांबा है, ये सभी क्या होते हैं, स्वतंत्र अवस्था में पाए जाते हैं, ठीक है। कॉपर तथा सिल्वर अपने सल्फाइड या ऑक्साइड के अयस्क के रूप में संयुक्त अवस्था में भी पाए जाते हैं, ठीक है। देखिए ये संयुक्त भी होते हैं और मुक्त भी होते हैं, ठीक है।
आगे है कि सक्रियता श्रेणी में सबसे ऊपर की जो धातुएँ होती हैं, यानी कि पोटेशियम, सोडियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम और एल्यूमिनियम, इतनी अधिक अभिक्रियाशील होती हैं कि ये किसी भी तत्व से तुरंत, ठीक है, किसी भी स्वतंत्र तत्व के रूप में नहीं पाई जाती है, यानी कि सभी तत्व से रिएक्ट करके ही पाई जाती हैं, ठीक है। सक्रियता श्रेणी में जो बीच की धातु धातु में होती है, जैसे जिंक हो गया, आयरन हो गया और लेड हो गया, इनकी अभिक्रियाशीलता बहुत ही मध्यम होती है, यानी कम होती है। यानी पृथ्वी की भूपर्पटी में मुख्यतः ऑक्साइड, सल्फाइड और कार्बोनेट के रूप में पाई जाती हैं, ठीक है। जो सभी धातुएँ होती हैं वो तीन रूप में पाई जाती हैं, एक तो ऑक्साइड, एक तो सल्फाइड और एक तो कार्बोनेट के रूप में पाई जाती हैं, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं कि तत्वों की प्रचुरता, प्राकृतिक प्रचुरता यानी नेचर में कैसे कितनी ज़्यादा पाई जाती हैं, ठीक है, कितना प्रतिशत इनका होता है, जो तत्व एलिमेंट्स होते हैं वो कितने कितने प्रतिशत पाए जाते हैं, ठीक है। तो पृथ्वी पर पाए जाने वाले तत्वों की भार के अनुसार प्रचुरता घटता क्रम नीचे लिखा गया है, इस क्रम को सभी को याद रख लेना। सबसे ज़्यादा कौन सा तत्व पाया जाएगा? ऑक्सीजन, फिर सिलिकॉन 25.7 प्रतिशत पाया जाता है, ठीक है, एल्यूमिनियम 7.5 प्रतिशत पाया जाता है, आयरन 4.2 प्रतिशत पाया जाता है, कैल्शियम 3.2 प्रतिशत पाया जाता है, सोडियम 2.4 प्रतिशत पाया जाता है, कैल्स सॉरी पोटेशियम 2.3 प्रतिशत पाया जाता है, मैग्नीशियम 2.3 प्रतिशत पाया जाता है और हाइड्रोजन एक दशमलव जीरो परसेंट पाई जाती है और अन्य में 2.2 में सभी अन्य आ जाएंगे, जो भी और बच गई हैं वो सभी अन्य में आ जाती हैं, ठीक है। ये सभी को क्लियर हो गया है। आगे बात कर लेते हैं। लिखा हुआ है कि इस प्रकार पृथ्वी पर पाए जाने वाले तत्वों में ऑक्सीजन की मात्रा सबसे ज़्यादा होती है, ठीक है, ऑक्सीजन की मात्रा सबसे ज़्यादा होती है। तो पृथ्वी पर पाए जाने वाले सभी धातुओं में एल्यूमिनियम की मात्रा अधिक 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 होती है, ठीक है। यानी अब धातु की बात करें तो एल्यूमिनियम सबसे ज़्यादा पाया जाता है, अधिक मात्रा में पाया जाता है। आयरन धातु भी प्रकृति में प्रचुरता में पाई जाती है, जो आयरन होती है वो भी मतलब भर की पाई जाती है, यानी प्रचुर मात्रा में पाई जाती है। पृथ्वी का लगभग जो अट्ठानबे भाग होता है वो उपरोक्त नौ तत्वों से बना होता है, यानी oxygen, silicon, aluminium, iron, calcium, sodium, potassium, magnesium, hydrogen. ये जो नौ, ठीक है, जो हमारी तत्व होते हैं, प्रकृति का 98% भाग इन्हीं से बना होता है। दो प्रतिशत में अन्य सभी आ जाता है, ठीक है, दो प्रतिशत में अन्य सभी आ जाता है, ठीक है। अब कई धातुओं में अयस्क ऑक्साइड होते हैं, ठीक है। कई धातुओं के अयस्क ऑक्साइड होते हैं। ऑक्सीजन की अधिकता, अभिक्रियाशीलता एवं पृथ्वी पर इसके प्रचुर मात्रा में पाए जाने के कारण ऐसा होता है। चूँकि ऑक्सीजन ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है, ठीक है, इसलिए बहुत सारे ऐसे धातुएं जो होती हैं वो अपने अयस्क ऑक्साइड के रूप में होते हैं। चूँकि ऑक्सीजन ज़्यादा होगा तो वो ऑक्साइड बना लेंगी, ठीक है, तो अयस्क ऑक्साइड के रूप में पाए जाते हैं। चूँकि ऑक्सीजन की अपक्रियाशीलता ज़्यादा है, चूँकि ज़्यादा है तो भाई अपक्रियाशीलता ज़्यादा ही होगा, इसलिए जो कुछ धातुएं होंगी वो ऑक्साइड अयस्क के रूप में पाई जाएंगी, ठीक है। ये चीज़ सभी को ऊपर समझ में आ गया। खनिज की बात कर लेते हैं, यहाँ से क्वेश्चन बनता है कि खनिज किसे कहते हैं, ठीक है। तो प्रकृति में पृथ्वी के तल पर तथा पृथ्वी के अंदर विभिन्न धातु, ठीक है, विभिन्न धातु विभिन्न रूपों में पाई जाती है। तो पृथ्वी में धातु एवं उनके यौगिक जिस रूप में प्राप्त होते हैं वो क्या कहलाते हैं, खनिज कहलाते हैं। फिर से समझिए कि पृथ्वी में धातु तथा उनके यौगिक जिस रूप में पाए जाते हैं क्या कहलाते हैं, खनिज कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं बच्चे, खनिज कहलाते हैं। किसी खनिज के नाम के साथ कोष्ठक में लिखा गया सूत्र उस खनिज का मुख्य अंग होता है, ठीक है, मुख्य अंग प्रदर्शित करता है, ठीक है। जैसे कॉपर पायराइट एक खनिज है, इसमें मुख्यतः copper C U F E S two होता है, ठीक है, इसमें कॉपर होता है, आयरन होता है, ठीक है, और सल्फर जैसी सॉरी कॉपर और आयरन ये धातुएं होती है, सल्फर अधातु होती है, ठीक है। तो ये सभी यहाँ पर इसमें पाई जाती है, ठीक है। कॉपर पायराइट क्या होता है, खनिज होता है, जिसको क्या जमीन से खोज के निकाला जाता है, यानी खान से जो खोज के निकाला जाए वही क्या हो जाए बच्चे, खनिज हो जाएगा, ठीक है। तो फिर से सूत्र, फिर से पूरा समझ लेंगे एक बार कि पृथ्वी में धातु एवं उनके यौगिक जिस रूप में पाए जाए क्या कहलाते हैं, खनिज कहलाते हैं। चलिए बहुत अच्छी बात है, आप सभी को समझ में आ रहा होगा। आगे अयस्क की बात कर लेते हैं। तो उस खनिज को जिसमें किसी भी धातु को सफलता यानी सरलता पूर्वक या फिर कम खर्च से अलग कर दें, ठीक है, उसे क्या कहते हैं, धातु का अयस्क बोला जाता है। यानी कि उस खनिज को, ठीक है, जिससे किसी धातु को अलग करना बहुत ही सरल हो, बहुत ही मतलब क्या हो जाए, कम खर्च में हो, तो वही क्या हो जाती है, उस धातु का अयस्क कहलाती है, ठीक है। अब भाई धातु जो होती हैं वो अपने अयस्क के रूप में प्राप्त होती हैं, ठीक है, अयस्क के अयस्क के रूप में प्राप्त होती हैं, लेकिन अयस्क वही होगा जिससे वो आराम से निकाला जा सके, कम खर्च में निकाला जा सके, तो वही क्या हो जाता है, अयस्क हो जाता है, ठीक है। अब जैसे कॉपर के अयस्क क्या है, कॉपर पायराइट है, एल्यूमिनियम का बॉक्साइट हो गया, लोहे का, ठीक है, लेड का क्या हो गया, गैलेना हो गया, ठीक है, से प्राप्त होते हैं। अतः कॉपर पायराइट, बॉक्साइट और गैलेना ये सब क्रमशः कॉपर, एल्यूमिनियम तथा लेड के क्या हो जाते हैं बच्चे, अयस्क हो जाते हैं, ठीक है। ये क्लियर हो गया सभी को।
चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रमुख अयस्क की बात कर लेते हैं, ठीक है। प्रमुख अयस्क क्या होते हैं, ठीक है, यानी चीफ ओर। तो किसी भी धातु के एक से अधिक अयस्क हो सकते हैं। जब जरूरी नहीं कि मतलब एक धातु है तो एक ही अयस्क होगा, कई सारे अयस्क होते हैं। तो जिनमें से जिस अयस्क, जिस अयस्क से वह अधिकतम और कम खर्चे में निकाला जाएगा वही उसका मुख्य अयस्क होगा, ठीक है, वही क्या हो जाएगा, मुख्य अयस्क हो जाएगा। जैसे आ, कोई भी चीज़ है, मान के चलो कई बार या कई चीज़ों में मिली हुई है, भाई कई चीज़ों में मिली हुई है, तो अब ये थोड़े कहेंगे कि ये सभी अयस्क हैं, भाई इसमें से निकालने में ज़्यादा आसानी है इनकी अपेक्षा, तो अयस्क क्या हो गया, आगे वाला हो गया, ठीक है। तो यही क्या हो गया हमारा प्रमुख अयस्क हो गया हो, यानी चीफ, चीफ एयर, चीफ माने सस्ता और, ठीक है। चलिए, जैसे कॉपर पायराइट, कॉपर का एक प्रमुख अयस्क होता है, ठीक है। बॉक्साइट एल्युमिनियम का प्रमुख अयस्क होता है, ठीक है। अब खनिज और अयस्क में अंतर की बात कर लेते हैं, ठीक है। तो सभी अयस्क खनिज तो होते हैं, लेकिन सभी खनिज अयस्क नहीं होते हैं, ठीक है। सभी जो खनिज होते हैं वो अयस्क नहीं होते हैं। सभी अयस्क तो खानों से निकाले जाते हैं, लेकिन सभी जो खनिज होते हैं वो अयस्क नहीं होते हैं, ठीक है। भाई जो खनिज अयस्क है वो तो खान से तो पक्का निकाला जाएगा। अब लेकिन ये ज़रूरी नहीं कि जो सभी खनिज हैं वो अयस्क, सॉरी, सभी खनिज अयस्क हों, भाई ऐसा नहीं है जिससे अच्छे या जिससे सरल मात्रा में या आसानी से निकलेगा वही तो अयस्क कहलाएगा, है ना। तो सभी अयस्क तो खनिज होते हैं, खान से तो निकाला जाता है, लेकिन सभी खनिज अयस्क नहीं हो सकते हैं, ठीक है। ये सभी को क्लियर हो गया। आगे बात कर लेते हैं, आधात्री या फिर मैट्रिक्स की बात कर लिया जाता है। तो खनिज में प्रायः पत्थर के टुकड़े, मिट्टी के कण, कंकड़, बालू तथा चूने का पत्थर आदि बहुत सारी अशुद्धियाँ मिली होती हैं, ठीक है। तो इन अपद्रव्यों को, ठीक है, या इन गंदगियों को क्या बोला जाता है, आधात्री बोला जाता है, या फिर मैट्रिक्स बोला जाता है, या फिर गैंग बोला जाता है, ठीक है। यानी जो भी, जो भी हमारा खनिज होगा जो निकालेंगे तो उसमें कई सारी गंदगियाँ मिली रहेंगी, पत्थर के टुकड़े मिले रहेंगे, मिट्टी के कण मिले रहेंगे, बालू, कंकड़ है, चूना पत्थर, ये सारी चीज़ें आदि सारी चीज़ें अशुद्धियाँ, इम्प्योरिटीज़ मिले रहती हैं, ठीक है। तो इन्हीं इम्प्योरिटीज़ को क्या बोला जाता है, मैट्रिक्स बोला जाता है, गैंग बोला जाता है, या अधात्री बोला जाता है। सभी को क्लियर हो गया है ना, ठीक है। अयस्क के प्रकार की बात कर लें तो अयस्क के कई सारे प्रकार होते हैं। यहाँ पर अगर बात कर लें तो प्राकृतिक अयस्क की बात कर लें तो इन अयस्कों में धातुएं स्वतंत्र अवस्था में पाई जाती हैं, जैसे प्लेटिनम, सोना, ये सभी क्या हो जाती हैं, प्राकृतिक अयस्क।
ठीक है, अब ऑक्साइड अयस्क की बात कर लें तो इन अयस्कों में धातुएं अपने ऑक्साइडों के रूप में पाई जाती हैं, जैसे बॉक्साइड है, ठीक है, हीमेटाइट है, ये सभी क्या है, ऑक्साइड अयस्क होते हैं। सल्फाइड अयस्क की बात कर ले तो इनमें सल्फाइडों के रूप में पाई जाती हैं। ठीक है, तो क्या होगा, जैसे कॉपर पायराइट हो गया, चूंकि इसमें यस है, सल्फर है, और कॉपर सिल्वर ग्लांस हो गया तो इसमें भी सल्फर है। ठीक है, तो ये सल्फाइड अयस्क हो गया, और ऊपर हमारा ओ था, ठीक है, ओ था तो इसलिए हमारा क्या हो गया, ऑक्साइड अयस्क हो गया, है ना। और कार्बोनिक कार्बोनेट अयस्क की बात कर लें, इसमें कहा जाता है अपने कार्बोनेटों के रूप में पाई जाती हैं जो हमारे होते हैं। ठीक है, जैसे क्या हो गया, मैलाकाइट, है ना, मैलाकाइट। अब कार्बोनेट का आप सभी लोग जानते हैं, सी सॉरी सी ओ थ्री, ये कार्बोनेट का फार्मूला होता है। तो जहाँ पर भाई कार्बोनेट हो तो वही कार्बोनेट अयस्क हो गया। जैसे मैलाकाइट हो गया, इसका formula C U C O three dot C U O H का होल ट्वाइस, ये क्या है हमारा कार्बोनेट है इसका है। ठीक है, अब सीडेराइट है, ये भी हमारा क्या है, कार्बोनेट है इसका है, चूँकि यहाँ पर F E C O three यानी सी ओ थ्री पाया जा रहा है, इसलिए हमारा क्या हो गया, कार्बोनेट अयस्क हो गया। ठीक है, अब क्लोराइड अयस्क की बात कर लेते हैं तो ये अपने क्लोराइडों के रूप में पाई जाती हैं, जैसे हार्न सिल्वर ए जी सी एल हो गया, कार्नेलाइट हो गया, K C L dot M G C L two dot six six two. ठीक है, तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर सी एल कहीं ना कहीं आ रहा है, तो अगर सी एल आ रहा तो क्लोराइड अयस्क हो गया, है ना। अब अन्य अयस्क की बात कर लेते हैं, अदर अयस्कों की बात कर लेते हैं। ठीक है, तो इन अयस्कों में जो धातुएं होती हैं अन्य रूप में पाई जाती है, जैसे फ्लोराइड, फ्लोराइडों, है ना, सल्फेटों, सिलिकेटों आदि रूप में पाई जाती हैं। ठीक है, उदाहरण उदाहरण की बात कर ले, जैसे क्रायोलाइट हो गया, है ना, तो N A three A L F F six, Chile saltpetre N N O three हो गया। ठीक है, एप्सम लवण, एप्सम, ठीक है, M G S four dot seven S two. ठीक है, तो ये सभी क्या होते हैं, कोई अन्य प्रकार के अयस्क होते हैं। ठीक है, इनमें अन्य, इनमें जो धातुएं होती है वो अन्य रूपों में पाई जाती हैं। ठीक, अब यहाँ पर बात कर लेते हैं कि भारत में पाए जाने वाले अयस्क कितने अयस्क कहाँ पर पाए जाते हैं। ये एक क्वेश्चन बनता है, छोटा सा क्वेश्चन बनता है। आयरन के अयस्क तीन होते हैं, एक तो haematite, magnetite, iron, iron pyrite. देखिए यहाँ पर क्वेश्चन इस तरीके से आता है कि आयरन के अयस्कों के नाम बताएं विद सूत्र, उनके सूत्र सहित बताएं। ठीक है, तो तीन होते हैं, haematite F E two O three होता है, magnetite F E two O three dot F E O होता है। ठीक है, iron pyrite F E S two होता है, यानी तीन अयस्क इसके पाए जाते हैं। अब ये कहाँ कहाँ पाया जाता है, अधिक मात्रा में। ठीक है, तो बिहार और कर्नाटक इनमें ये पाया जाता है। ये सभी जो अयस्क हैं ये बिहार और कर्नाटक में पाए जाते हैं। एल्यूमिनियम का एक अयस्क होता है बॉक्साइट। फार्मूला क्या होता है, A L two O three dot two S two. कहाँ पाया जाता है, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, ओडिशा, तमिलनाडु और जम्मू कश्मीर में पाया जाता है। ठीक है, कैल्शियम के तीन अयस्क होते हैं, ठीक है। एक हमारा हो गया gypsum C S O four dot two S two O, एक हो गया लाइम स्टोन या चाक या फिर संगमरमर सी एस सी ओ थ्री हो गया, और एक ये क्या हो गया फ्लोर स्पार सी एफ टू। अब देखिए ये सब अलग अलग जगह पाए जाते हैं, जैसे जिप्सम है वो राजस्थान में पाया जाता है, तमिलनाडु, गुजरात, जम्मू और कश्मीर में पाया जाता है, ठीक है। लाइमस्टोन राजस्थान और मध्य प्रदेश में पाया जाता है, और फ्लोर स्पार जो होता है वो मध्य प्रदेश में पाया जाता है, ठीक है, प्रचुर मात्रा में। चलिए आगे बात कर लेते हैं जिंक की बात कर लेते हैं। जिंक का एक होता है सिंगल, ठीक है, जिंक ब्लैंडी। ये सभी अयस्क जो है आप सभी को याद रखना है, पेपर में कभी कभी आ जाता है, और ख़ास करके मान के चलो आयरन के ज़्यादा पूछे जाते हैं, ठीक है। जिंक ब्लैंडी, जिंक का हो गया जेड एन एस, ठीक है, जेड एन एस हो गया, ये अधिकतम रूप से राजस्थान में पाया जाता है, ठीक है। कापर की बात कर ले तो कापर के दो अयस्क होते हैं, कापर के भी पेपर, पेपर में आते हैं, ठीक है, कापर के भी अयस्क पेपर में आते हैं, तो दो अयस्क हो गया। एक को कापर पायराइड बोला जाता है, C U F S two होता है, अधिकतम रूप से बिहार, उड़ीसा और मध्य प्रदेश में पाया जाता है, ठीक है। और दूसरा हो गया इसका मेलेचाइट, ठीक है, ये C U C O three dot C U S का होल ट्वाइस हो गया, ये कहाँ पाया जाता है, बिहार और मध्य प्रदेश में पाया जाता है, ठीक है। और लेड, ठीक है, पी बी तो गैलेना हो गया, पी बी एस, ठीक है, ये इसका सूत्र हो गया। और ये अधिकतम रूप से कहाँ पाया जाता है, राजस्थान, बिहार और भारत में अधिक प्रचुरता नहीं है, यानी कि ज़्यादा मात्रा में ये नहीं पाया जाता है, ठीक है। तो आज तक वीडियो यही तक रहेगा। और दोस्तों आप सभी लोग बताइएगा वीडियो कैसी लगी, वीडियो अच्छी लगी हो तो एक बार लाइक करके जाइएगा। अगर चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और शेयर करिएगा वीडियो को, ठीक है, वीडियो को शेयर करिएगा जिससे और ज़्यादा स्टूडेंट अगले दिन जुड़ जाएं, ठीक है। अगर जो बच्चे नए हैं हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं, जहां पर मैं पीडीएफ सेंड करता हूं, ठीक है, तो वैसे तो टेलीग्राम पे सेंड करता हूं और ग्रुप पे भी सेंड करता हूं, ठीक है। हमारा टेलीग्राम चैनल है D L Ed P D F study, कैसे मिलेगा आप लोग को करना क्या पड़ेगा, ठीक है, टेलीग्राम लोड करना पड़ेगा, वहाँ पर सर्च मारना पड़ेगा D L Ed P D F study, तो ये मिल जाएगा। अन्यथा आप लोग हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ सकते हैं। अब जो बच्चे नए हैं, ठीक है, वो एक काम करें, अपने नंबर को शेयर कर दें, ठीक है, इसी वीडियो के कमेंट में शेयर कर दें, मैं सभी को जोड़ दूंगा, ठीक है। जो बच्चे हैं व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं, अभी भी नहीं जुड़ पाए हैं, तो मैं उनको जोड़ दूंगा, ठीक है। और जो बच्चे वीडियो को देख रहे हैं, ठीक है, उन सभी से रिक्वेस्ट है वीडियो को शेयर करें और सभी को बताएं कि अच्छे से पढ़ाई हो रही है, ठीक है, कायदे से पढ़ाया जा रहा है, तो सभी लोग ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे ज्वाइन किया करें, ठीक है। और वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा, लाइक करना मत भूलिएगा, कमेंट में ज़रूर बता के जाइएगा कि वीडियो आप सभी को कैसी लगी, ठीक है। अभी मान के चलो जैसे ही हमारी क्लास ख़त्म होगी पीडीएफ ग्रुप पे सेंड कर दिया जाएगा, ठीक है, तो वेट करिएगा, ठीक है। गुड बाय, गुड नाइट, सभी को शुभ रात्रि, अच्छे से पढ़ाई करिए, मस्त रहिए, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अगले दिन, तब तक के लिए गुड बाय, गुड नाइट।